जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Kantara को रिलीज हुए 29 दिन पूरे हो चुके हैं। अपने रिलीज के 29वें दिन मूवी ने 5.5 करोड़ रुपए का बिजनेस किया है। लेकिन अब इस मूवी के बारे में अच्छी बातों के साथ साथ गलत बातें होना भी शुरू हो चुकी हैं। अब एक डायरेक्टर ने इस मूवी को लेकर कहा है कि भैया ये मूवी उनको तो बिल्कुल पसंद नहीं आई, लेकिन अगर हम दूसरी तरफ देखें तो इस मूवी ने KGF का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और वहीं रजनीकांत ने जिस तरीके से इस मूवी की तारीफ करी है वो अपने आप में बताता है कि ये मूवी कितनी ज़्यादा अच्छी बनकर निकल कर सामने आई, वो भी एक बहुत छोटे से टॉपिक को लेकर। तो ऐसे में ऋषभ शेट्टी की जब हर तरफ तारीफें चल रही हैं तो ऐसे में इस मूवी को लेकर कौन नेगेटिव बात कर रहा है सबसे पहले तो वो जान लेते हैं, लेकिन उसके पहले ज़रा जान लेते हैं कैसे इसने रिकॉर्ड तोड़ा है KGF का। Kantara आए दिन नए रिकॉर्ड्स बना रही है और अब ये हाल ही में KGF chapter 1 को पीछे छोड़ते हुए कन्नड़ इंडस्ट्री की दूसरी सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली मूवी बन गई। हाल ही में फिल्म ने करीब करीब 250 करोड़ का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन कर लिया है। Kantara के पहले सिर्फ KGF chapter 1 और KGF chapter 2 ने ही 250 करोड़ की कमाई करी थी। अब ओवरऑल कमाई की बात की जाए तो Kantara के आगे सिर्फ KGF chapter 2 ही है। हालांकि KGF chapter 2 का रिकॉर्ड तोड़ना लगभग नामुमकिन होगा, लेकिन फिर भी एक छोटे बजट की फिल्म होने के बावजूद इतना बड़ा कलेक्शन करना अपने आप में एक रिकॉर्ड है। ऋषभ शेट्टी स्टार इस फिल्म ने हाल ही में 250 करोड़ का आंकड़ा पार किया है। अब फिल्म की कुल कमाई 251 करोड़ के आसपास पहुंच गई, जो कि KGF chapter 1 से थोड़ी सी ज़्यादा है। Kantara जब रिलीज हुई थी तो इसकी कमाई की शुरुआत काफ़ी स्लो हुई थी, लेकिन धीरे धीरे ज़बरदस्त वर्ड ऑफ माउथ की वजह से फिल्म ने आगे चलकर कमाई के झंडे गाड़ दिए। IMDb पर बेस्ट रेटिंग हासिल करने के मामले में Kantara अव्वल साबित हुई। Kantara ने यहाँ भी अपना एक रिकॉर्ड साबित करते हुए IMDb पर बेस्ट रेटिंग हासिल करी और ये एक इंडियन फिल्म बन चुकी। इससे पहले ये रिकॉर्ड KGF 2 के ही नाम था। वहीं कन्नड़ भाषा में फिल्म के ज़बरदस्त प्रदर्शन को देखकर फिल्म के मेकर्स ने इसे अन्य भाषाओं में भी रिलीज़ किया था और हिंदी मतलब मात्र हिंदी में ही इसने अब तक 31 करोड़ रुपए का कलेक्शन कर लिया है। लेकिन पहली बार ऐसे में एक फिल्म मेकर ऐसे भी सामने आए जिन्होंने इस फिल्म को बहुत बुरी आलोचना करी। फिल्म मेकर अभिरूप बसु ने Kantara को न सिर्फ बुद्धिमत्ता का मजाक बताया है, लेकिन इसे हंसने योग्य फिल्म करार दिया है। एक नए इंटरव्यू में कोलकाता के अभिरूप ने यह भी कहा कि यह फिल्म एक व्यक्ति को इस बात में विश्वास करने पर मजबूर करती है कि हमारे साथ होने वाली घटनाओं में देवी देवताओं का दखल होता है। Kantara को ऋषभ शेट्टी ने डायरेक्ट किया है, वही इस फिल्म के लेखक भी हैं और लीड एक्टर भी हैं। ये फिल्म पौराणिक कथाओं पर आधारित है। फिल्म की कहानी दक्षिण कन्नड़ के एक काल्पनिक गांव की है, जहां ऋषभ का किरदार कंबाला चैंपियन का है। फिल्म में अच्युत कुमार, प्रमोद शेट्टी और सप्तमी गौड़ा भी हैं। ई टाइम्स के साथ बातचीत में अभिरूप बसु कहते हैं कि मुझे लगता है कि ये फिल्म किसी की बुद्धि का मजाक है और इसे बहुत ही खराब तरीके से बनाया गया है। ये आपको पीछे धकेलने वाली फिल्म है जिसमें बहुत शोर है। इसमें कोई भी ऐसा किरदार नहीं है जिसके लिए आप खड़े हो सकें। प्लॉट ट्विस्ट के नाम पर फिल्म में जो भी दिखाया गया है वो बेईमानी है और सिर्फ नौटंकी। फिल्म के हीरो की कर्ज और पाप से मुक्ति का जो तरीका है उस पर हंसी आती। फिल्म के क्लाइमैक्स की इतनी चर्चा है, असल में जब आप वहां पहुंचते हैं आपको इसमें कोई दिलचस्पी ही नहीं रह जाती। वहीं पंकज त्रिपाठी के साथ लाली जैसी शॉर्ट फिल्म के डायरेक्टर अभिरूप आगे कहते हैं कि मुझे लगता है कि इसमें कोई चौंकाने वाली बात नहीं कि एक फिल्म जो आपको दैवीय शक्तियों के दखल को मानने पर मजबूर करती है इस तरह से कमाई कर रही है, खास करके ऐसे समय में जब आप एक देश के रूप में अपने पौराणिक कथाओं के किरदार देवी देवताओं की वैज्ञानिक प्रासंगिकता साबित करने के लिए कड़ी मेहनत कर रहे हैं। असल में यह फिल्म ऐसे समय में एकदम फिट बैठती। Kantara 30 सितंबर को कन्नड़ में रिलीज हुई थी, जबकि 14 अक्टूबर को हिंदी, तमिल, तेलुगु और मलयालम में भी रिलीज किया गया था।
पिछले दिनों साउथ के सुपरस्टार रजनीकांत ने भी फिल्म को देखकर इसकी काफ़ी तारीफ करी थी। रजनीकांत के साथ ही कंगना रनौत और विवेक अग्निहोत्री ने भी kantara की तारीफ करी थी। साथ साथ अल्लू अर्जुन ने भी इस मूवी की काफ़ी जमकर तारीफ करी थी। वहीं अब कुछ तस्वीरें सामने आ रही हैं जिसमें कि अभिनेता ऋषभ शेट्टी तमिलनाडु में राजधानी चेन्नई में सुपरस्टार रजनीकांत के आवास पर जाकर उनका आशीर्वाद ले रहे हैं। उन्होंने इन तस्वीरों को सोशल मीडिया पर साझा किया। एक तस्वीर में वो वरिष्ठ अभिनेता के पांव छूते हुए नजर आ रहे हैं और सुपरस्टार उन्हें आशीर्वाद दे रहे हैं, जबकि एक अन्य तस्वीर में रजनीकांत उन्हें अंगवस्त्र उड़ाकर सम्मानित कर रहे हैं। एक अन्य तस्वीर में दक्षिण भारत के दोनों कलाकार बैठकर आपस में बातचीत करते नजर आ रहे हैं, तो वहीं एक और तस्वीर में ऋषभ शेट्टी का वो हाथ पकड़े हुए और उन्हें कुछ कह रहे हैं। ऋषभ शेट्टी ने सोशल मीडिया पर इन तस्वीरों को डालते हुए kantara की तारीफ करने के लिए रजनीकांत को धन्यवाद दिया। बता दें कि रजनीकांत खुद कन्नड़ा फिल्मों में काम कर चुके हैं और वो बेंगलुरु में ही बस कंडक्टर का काम भी किया करते थे। उधर बॉक्स ऑफिस पर लगभग 250 करोड़ रुपए कमा चुकी kantara को लेकर अब विवाद भी सामने आ गया है। केरल की एक अदालत ने फिल्म को वराह रूपम गाने का प्रयोग करने से रोक दिया है। कॉपीराइट के केस को लेकर ऐसा आदेश दिया गया है। थिएटरों और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर फिल्म वाले इस गाने का प्रयोग नहीं कर सकते। कोझिकोड के प्रिंसिपल डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने केरल के rock music band Third Column Bridge ने आरोप लगाया कि उक्त गाना उसके गाने नवा रसम की कॉपी। इस आदेश के बाद kantara के निर्माताओं को न सिर्फ थिएटर और यूट्यूब बल्कि ऑडियो गाने के सभी प्लेटफॉर्म से भी वराह रूपम को हटाना पड़ेगा। हालांकि सुनवाई खत्म होने तक ये अस्थायी आदेश है। याचिकाकर्ता ने इसे प्लेरिज्म बताते हुए कहा कि दोनों गानों का समान होना सिर्फ संयोग नहीं। फिल्म में कर्नाटका के वनवासी समाज के एक दैव को भगवान विष्णु का वराह अवतार बताते हुए इस स्तुति वाले गाने को यहाँ पर डाला गया था। देखिए, किसी भी बड़ी मूवीज के साथ आज की डेट में विवाद जुड़ना तो एक आम सी बात हो चुकी है। ऐसे में kantara इससे कैसे बच सकती थी, ये भी सोचने वाली बात है। लेकिन यहाँ पर जिस तरीके से एक डायरेक्टर ने इस मूवी की बुराई करी है वो ज़रूर गौर फरमाने वाली बात है। आपका इस बारे में क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।